सायाद आपने गौर किया होगा कि जिस दिन भी आप सुबा जल्दी उठ चाते हैं, उस दिन पूरे दिन आप तरो ताजा, अधिक प्रेरित और अधिक उर्जवान महसूस करते हैं। क्योंकि जब आप सुबा जल्दी उठकर सुबा के वातावरर में घूमते हैं, तो आपको एक अजीब सी खुसी का एहसास होता है, और वो खुसी आपके अंदर नया जोस भर देती है, ऐसा इसलिए होता है, क्योंकि सुबा का वक्त बहुत ही ज़्यादा सांदार होता है। जब भी आप सुबा जल्दी उठते हैं, तो अने लोगों के मुकाबले आपके पास दिन के कुछ घंटे बढ़ जाते हैं, फिर आप उस समय को सफलता पाने के लिए उपयोग मिला सकते हैं। चाहे आप एशुडेंट हो, जॉब करते हो, आपका बिजनेस हो, आप एक हाउ जुब करते हो, जो भी हो, सुबा जल्दी उठना, लेट उठने से काफी अच्छा और लाफकारी होता है। दोस्तों अगर आप नॉर्मली सुबा 7 बजे उठते हैं, लेकिन अगर आपने 3 घंटे पहले उठना शुरू कर दिया, तो पूरे साल में तुम लगभग 1095 घंट जिसमें तुमें एक्सपर्ट होना है, तो तुमें उस स्कील में हराने वाला इस पूरी दुनिया में कोई नहीं होगा। दोस्तों अगर आप सुबा 4 बजे जल्दी उठना चाहते हैं, तो उसके लिए आपको अपने सरीर को इस काम के लिए ढालना होगा। सबसे पहले और 10 मिनट पीछे का अलार्म लगाईए, इसी तरह रोजाना अपने सुबा उठने के समय को आपको 10 मिनट पीछे ले जाना है, मतलब कि हर रोज सुबा आपको 10 मिनट पहले उठने की प्रैक्टिस करनी है, आपको लगतार सुबा उठने के समय में 10 मिनट कम करते जाना है, उसके बाद बस आपको अपने जागने का यह समय रोजाना मेंटेन करना है। दोस्तो एक बार में कोई पहाड नहीं चड़ सकता। लेकिन अगर आप उस पहाड की रोजाना 5 सीड़िया चड़ना सुरू करोगे, तो एक दिन ऐसा आएगा जब आप उस पहाड के सिखर पर पहुँँ जाओगे। एक बात हमेशा याद रखना, जो वेक्ती सिर्फ सुबा उठने से नहीं जीत सकता, तो वो अपने जिन्दगी में कुछ भी हासिल नहीं कर सकता। जो एक छोटी सी आदत को नहीं बदल सकता, तो वो जिन्दगी में कुछ भी बड़ा एचीव नहीं कर सकता। इसलिए उठो, जागो और तब तक नहीं रुको जब तक तुम्हारी मन्जिल प्राप न हो जाए। आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो कमेंट करके जुरू बताईए। और ऐसा ही मोटिवेसनल वीडियो इस देखने के लिए हमारे मोटिवेसनल टू चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अपना ख्याल रखिए, स्वस्त रहिए और आगे बढ़ते रहिए। मिलते हैं अगले वीडियो।